This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only.
देखें यहाँ पर आपकी जो rdp है वो सक्सेसफुली इस तरह लॉगिन हो जाएगी। सिंपल यस पर आपने क्लिक करना है और यहाँ पर ये देखें कनेक्टिंग होना स्टार्ट हो चुकी है। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो 32 GB RAM, जैसे कि हमने एक्सपर्ट सर्वर यहाँ पर सेलेक्ट किया था वहाँ पर भी 32 GB RAM थी और 24 कोर का सीपीयू था। देखें यहाँ पर लिखा हुआ नजर आ रहा है और Windows Server Windows 10 है, ठीक है। 256 GB की स्टोरेज थी जो कि NVMe थी। तो उसके लिए हम यहाँ पर देखें this PC में आ चुके हैं, तकरीबन यहाँ पर 256 GB का ही आपको स्टोरेज देखने को मिला है। तो फिलहाल जो हमें स्पीड मिली है वो यहाँ पर 250 MB की है। इसमें आप अपना कोई भी heavy task भी करोगे वो इजीली यहाँ पर परफॉर्म हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to another video. अगर आप लोग यूट्यूब या गूगल में सर्च कर रहे हो how to create free Windows RDP for lifetime in 2026, या आप लोग सर्च कर रहे हो get free VPS RDP with admin access without credit and debit card. जी हाँ, अगर आप लोग यही सर्च कर रहे हो Free RDP कैसे बनाएं without debit and credit card के, तो ये वीडियो स्पेशली आप लोगों के लिए बनाई जा रही है। आज की इस वीडियो में जो मैं आपको Free RDP बनाना सिखाऊंगा उसमें आपको Windows Server मिलेगा, 32 GB RAM मिलेगी, उसके अलावा NVMe की आपको स्टोरेज मिलेगी और ये टोटली लाइफ टाइम के लिए आपको फ्री मिलने वाली है और ना ही इसमें आपको कोई टाइम ड्यूरेशन देखने को मिलेगा। सबसे ज्यादा डिमांड होती है कि भाई हमें कोई ऐसी Free RDP बनाना सिखाएं जिसमें कोई टाइम ड्यूरेशन ना हो, तो भाई आज की वीडियो स्पेशली आप लोगों के लिए है। मैं Free RDP की एक सीरीज चलाने वाला हूं, जो भी 2026 के अंदर वर्किंग मेथड है Free RDP के, वो मैं आपको इस सीरीज के अंदर बताऊंगा वन बाय वन करके। तो आज इस सीरीज की पहली वीडियो है, तो इस वीडियो को आपने आखिर तक लाजमी से देखना है। अब इस सीरीज के अंदर मैं वो तमाम मेथड इंक्लूड करूंगा जो कि वर्किंग हो गए, बेशक वो मेथड ओल्ड है, बेशक वो न्यू है, आपको सारे मेथड देखने को मिलेंगे। तो आपने इस सीरीज को लाजमी से फॉलो करना है। इस सीरीज को फॉलो करने के लिए जरूरी है कि आप हमारे इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ के बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन लाजमी से ऑन करें, ताकि जैसे ही हमारे इस चैनल पर कोई न्यू वीडियो अपलोड हो उसका आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। अब टाइम नहीं वेस्ट करते, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट, सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने अपना ब्राउजर ओपन करना है। उसके बाद आपने सिंपल गूगल में जाना है। गूगल में जाने के बाद आपने सर्च करना है Free RDP hosting, ठीक है, ये आपने सर्च कर लेना है। उसके बाद आपने इसको थोड़ा सा पकड़ कर नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको ये वेबसाइट मिलेगी free RDP hosting server for lifetime, ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ नजर भी आ रहा है। अब आपने क्या करना है, इस पर क्लिक कर लेना है। अब हो सकता है कि 2025 में या 2024 में मैंने इस मेथड पर ऑलरेडी वीडियो बनाई हो, क्योंकि मैंने आपको बताया कि मैं सीरीज चला रहा हूँ तो इसमें जितने भी वर्किंग मेथड होंगे वो सारे कवर किए जाएंगे। तो आज का मेथड ये वाला होगा, फिर इंशाल्लाह न्यू मेथड जो होगा वो भी वक्त के साथ साथ चैनल पर आते रहेंगे। तो आज की वीडियो में मैं आपको ये वाला मेथड बताऊंगा। तो जैसे आप वेबसाइट ओपन करोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ नजर आ रहा है hundred percent free RDP hosting server for lifetime, ठीक है। बड़ा सिंपल सा इंटरफेस है। टोटल आपको मैं दिखाऊंगा किस तरह आपने इसके अंदर Free RDP बनानी है और किस तरह उसको लॉगिन करना है। तो सबसे पहले आपने थोड़ा सा नीचे आ जाना है, तो यहाँ पर आपको इसके प्लान्स देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो आज हम क्या करेंगे, आज हम बनाएंगे एक्सपर्ट सर्वर, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ नजर आ रहा है आपको, इसमें 32 GB RAM मिलेगी, 24 कोर का सीपीयू मिलेगा और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो 256 GB की आपको यहाँ पर NVMe SSD देखने को मिलेगी और उसके अलावा यहाँ पर आपको 1 GB का इंटरनेट स्पीड देखने को मिलेगी। हो सकता है ऊपर नीचे हो जाए, लेकिन यहाँ पर आपको फास्ट इंटरनेट ही देखने को मिलेगा। अब आपने क्या करना है, सिंपल आपने गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है और आप आ जाओगे इस पेज पर। यहाँ पर लिखा हुआ नजर आ रहा है एक्सपर्ट सर्वर प्लान, ठीक है। अब यहाँ पर इसकी कीमत भी बताई गई है, लेकिन यहाँ पर मेंशन किया गया है कि ये एब्सोल्युटली फ्री है। अब आपने सिंपल क्या करना है, यहाँ पर गेट स्टार्टेड नाउ पर क्लिक करना है और यहाँ से आपने साइन अप नाउ पर क्लिक करना है। जैसे आप साइन अप नाउ पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ये वाला इंटरफेस होगा। अब आपने क्या करना है, यहाँ पर आपने अपना होस्टिंग नेम ऐड करना है, यानी कि जो आपका यूजर नेम होगा वो वाला। तो यहाँ पर मैं कुछ भी रैंडमली ऐड कर देता हूँ। बेसिकली मैंने अपना अकाउंट बनाया हुआ है, ये मैं जस्ट आपके सामने एक डेमो अकाउंट क्रिएट कर रहा हूँ। यहाँ पर आपने अपना रियल होस्ट नेम देना है, यानी कि जो भी आप यूजर नेम रखना चाहें वो आपने देना। उसके बाद आपने सिंपल कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। देन आपने क्या करना है, आपने इन तीन बॉक्सेस को यहाँ पर चेक कर देना है और आपने चेकआउट पर क्लिक करना है। जैसे आप चेकआउट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने आपका जो साइन अप फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ही आपने कंप्लीट को फिल करना है। मैं आपके सामने यहाँ पर पहले फिल कर लेता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ आपने यहाँ पर क्या क्या ऐड करना है। ऑलराइट, यहाँ पर मैंने तमाम डिटेल फिल कर ली है। सबसे पहले आपने फर्स्ट नेम लिखना है, फिर आपने सेकंड नेम लिखना है, उसके बाद यहाँ पर आपने अपना रियल जीमेल का अकाउंट ऐड करना है एंड देन यहाँ पर आपने नंबर नंबर आप बेसिक यहाँ पर रैंडम भी लिख सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा। उसके बाद आपने यहाँ पर अपने कोई भी चैनल का नेम दे दें, कंपनी नेम दे दें, कुछ भी दे दें, वो चलेगा, नो प्रॉब्लम। उसके अलावा यहाँ पर आपने एड्रेस लिखना है। अब देखें एड्रेस वैलिड होना चाहिए, बेशक आप अपने इधर उधर एरिया का दे दें, बेशक अपने घर का ना दें, लेकिन होना वो रियल ही लगना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर वो आपने ऐड करना है। देन यहाँ पर आपने अपनी सिटी लिखनी है, यहाँ पर आपने अपना जो आपका स्टेट है वो लिखना है। उसके अलावा यहाँ पर पोस्टल कोड होगा, आप गूगल में जाकर सर्च कर लें पंजाब पोस्टल कोड, तो आपको वहां पर देखने को मिल जाएगा। या अगर आप सिंध से हैं तो आप वहां पर लिख सकते हो, या आप जिस भी कंट्री से हो, जिस भी स्टेट से हो, उसका नाम लिखकर आपने पोस्टल कोड सर्च करना है, आपको आपका जो पोस्टल कोड है वो मिल जाएगा। वो आपने सिंपल यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर देना है। देन यहाँ पर आपने अपनी कंट्री सिलेक्ट करनी है, आपने रियल कंट्री सिलेक्ट करनी है। उसके बाद यहाँ पर आकर आपने क्या करना है, आपने सिंपल गूगल सेलेक्ट करना है। इसको थोड़ा सा हम नीचे ले आएंगे। यहाँ पर आपने एक स्ट्रॉन्ग सा पासवर्ड क्रिएट करना है, वही पासवर्ड आपने यहाँ पर रीटाइप करना है, ठीक है। उसके बाद सिंपल यहाँ पर ये यस ही होगा एंड यहाँ पर आकर आपने अपना कैप्चा को फिल करना है एंड यहाँ पर आपने कंप्लीट ऑर्डर पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अब आपका जो ईमेल होगा, जो आपका जीमेल होगा, यहाँ पर आपने ऐड किया था, उसके ऊपर वेरीफाई लिंक चला जाएगा, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ।
ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ नजर आ रहा है please check your email and follow link verify your email address. जो भी आपने अपना जीमेल दिया था उस पर जाना है, वहां पर आपको दो तीन ईमेल आए होंगे, आपने सिंपल वेरीफाई लिंक पर क्लिक करके अपना जो अकाउंट है उसको वेरीफाई कर लेना है। फिर जब आप होम पर आओगे ना यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ नजर आ जाएगा सर्विसेज में कि यहाँ पर देखें सर्विस लिखा हुआ नजर आ रहा है, आपका जो एक्सपर्ट प्लान था वो यहाँ पर देखें पेंडिंग हुआ हुआ नजर आ जाएगा। ठीक है, अब आपने क्या करना है, आपने तकरीबन ट्वेंटी फोर से फोर्टी एट आवर्स वेट करना है, एक से दो दिन आपको लगते हैं यहाँ पर। उसके बाद आपको ईमेल आ जाएगा आपका जो अकाउंट है वो एक्टिवेट हुआ है या नहीं हुआ। ठीक है, ज्यादातर यहाँ पर एक्टिवेट हो जाता है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया, सेम आपने वैसे फॉलो करना है तो आपका यहाँ पर अकाउंट जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा। अब मैं आपको ले चलता हूँ अपने रियल अकाउंट पर कि आपको किस तरह का ईमेल देखने को मिलता है जब आपका अकाउंट एक्टिवेट होगा। कुछ इस तरह का आपको ईमेल देखने को मिलेगा जब आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ नजर आ रहा है your RDP server is ready to log in. ठीक है, और यहाँ पर आपकी लॉगिन डिटेल भी देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आपका आईपी एड्रेस है, यहाँ पर आपका यूजर नेम है और लिखा हुआ नजर आ रहा है कि यहाँ पर क्लिक करें और अपना जो पासवर्ड है उसको आप यहाँ पर देख सकते हो। जैसे आप लिंक पर क्लिक करोगे तो आप आ जाओगे Free RDP hosting की वेबसाइट पर। सिंपल आपने यहाँ पर अपना ईमेल पासवर्ड देकर इसको लॉग इन कर लेना है। बड़ा ही सिंपल सा आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा इस वेबसाइट का। तो यहाँ पर देखें हमारा जो एक्सपर्ट प्लान है वो यहाँ पर एक्टिव हो चुका है। मतलब मेरा तो पहले ही था, जब आपका होगा कुछ इस तरह देखने को मिलेगा। सिंपल मैं सर्विस में आ जाता हूँ और माई सर्विसेज में आऊंगा तो यहाँ पर देखें हमारा जो एक्सपर्ट सर्वर है वो यहाँ पर एक्टिवेट हो चुका है। तो सिंपल हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको बैक आ जाते हैं। तो यहाँ पर आपको मैं बाकी का दिखाता हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर आपका जो आईपी एड्रेस है वो मिलेगा, देन आपका यूजर नेम मिलेगा और थर्ड पर आपको आपका पासवर्ड देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर हम इसको लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के लिए यहाँ से मैं अपना आईपी एड्रेस कॉपी करूंगा और नीचे अपने पीसी के सर्च बार में आकर यहाँ पर हम सर्च करेंगे रिमोट डेस्कटॉप कनेक्शन। ठीक है, यहाँ पर देखें ये वाली ऐप हमें नजर आ गई है। सिंपल इसको मैं ओपन करूंगा और यहाँ पर अपना जो आईपी एड्रेस मैंने कॉपी किया था वो यहाँ पर लाकर मैं पेस्ट कर दूंगा। ठीक है, पेस्ट करने के बाद सिंपल हम कनेक्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अब हमसे वो यूजर नेम मांग रहा है, तो ये रहा हमारा यूजर नेम। यहाँ से मैं इसको कॉपी करूंगा। कॉपी करने के बाद सिंपल हम यहाँ पर लाकर अपना यूजर नेम जो है उसको पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद यहाँ से हम अपना पासवर्ड कॉपी करेंगे। अब देखें यहाँ पर लिखा हुआ नजर आ रहा है auto password reset every day, यानी कि हर चौबीस घंटे के बाद आपका जो ये वाला पासवर्ड होगा वो यहाँ पर चेंज होगा। उसके लिए आपको वेबसाइट में आना पड़ेगा। यहाँ पर आकर आपने इसको कॉपी करना है चौबीस घंटे में एक बार और यहाँ पर लाकर आपने इसको पेस्ट करके यहाँ पर सिंपल आपने रिमेंबर मी पर क्लिक करना है और यहाँ से आपने सिंपल ओके पर क्लिक करना है। चौबीस घंटे में एक बार आपको ये वाला प्रोसेस करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर आपकी जो rdp है वो सक्सेसफुली इस तरह लॉगिन हो जाएगी। सिंपल यस पर आपने क्लिक करना है और यहाँ पर ये देखें कनेक्टिंग होना स्टार्ट हो चुकी है। तो चंद सेकंड हम वेट करेंगे। देखें अब हमारी जो rdp है वो फाइनली यहाँ पर लॉगिन होना स्टार्ट हो चुकी है। तो चंद सेकंड हम वेट करेंगे।
देखो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह के सर्वर मिलेंगे, तो इन दोनों में से आप किसी को भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं क्या करूँगा, ये ऊपर वाले को सिलेक्ट कर लूंगा, इस पर एक बार क्लिक करके मैं छोड़ दूंगा और चंद सेकंड हम यहाँ पर वेट करेंगे। अभी हमारी जो rdp है वो आपके सामने लाइव लॉगिन हो जाएगी। देखें यहाँ पर हमारी जो rdp है वो ओपन हो चुकी है। ठीक है, बड़ी ही सिंपल सा आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर विंडो टेन का सर्वर मिला है यहाँ पर हमें। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, आपको इस rdp की रैम चेक करवाता हूँ। ठीक है, सबसे पहले हम दिस पीसी पर आकर राइट क्लिक करेंगे और इसके प्रॉपर्टीज में आ जाएंगे। तो यहाँ पर हमारी जो सेटिंग है वो ओपन हो चुकी है और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो 32 GB RAM, जैसे कि हमने एक्सपर्ट सर्वर यहाँ पर सेलेक्ट किया था वहां पर भी 32 GB RAM थी और 24 कोर का सीपीयू था। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ नजर आ रहा है और Windows server विंडो 10 है। ठीक है, तो यहाँ पर देखें सब कुछ ओके चल रहा है। और यहाँ से मैं आपको स्टोरेज चेक करवा देता हूँ। 256 GB की स्टोरेज थी जो कि NVMe थी। तो उसके लिए हम यहाँ पर देखें दिस पीसी में आ चुके हैं, तकरीबन यहाँ पर 256 GB का ही आपको स्टोरेज देखने को मिला है। देखिए आपके सामने नजर आ रहा है। तो सिंपल यहाँ से मैं इसको बंद कर देता हूँ। अब बात कर लेते हैं इंटरनेट हमने इसमें कैसे यूज करना है। अब इंटरनेट के लिए आपके सामने यहाँ पर क्रोम ब्राउजर देखने को मिल रहा है, लेकिन अक्सर औकात ये नहीं चलता। तो उसके लिए आपने क्या करना है, आपने सर्च बार में आना है, नीचे यहाँ पर आकर आपने क्लिक करना है और यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउजर। ठीक है, आपने सिंपल इस पर क्लिक करना है। जब आपका क्रोम ब्राउजर वर्क ना करे तो आपको माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउजर ही यूज करना पड़ेगा। ठीक है, इस पर मैं क्लिक करूंगा, इसको हम ओपन कर लेंगे। तो जैसे आपका माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउजर ओपन हो, आपने क्या करना है, यहाँ से न्यू टैब ओपन कर लेना है और जो आपका पुराना वाला टैब है उसको आपने यहाँ से क्लोज कर देना है। ठीक है, उसके बाद सिंपल आपने सबसे पहले तो गूगल सर्च करना है। जैसे आपका गूगल ओपन हो जाए, अब आपने क्या करना है, यहाँ पर माई आईपी एड्रेस लोकेशन मैं यहाँ पर सर्च करूंगा, आपको यहाँ पर आईपी एड्रेस चेक करवाता हूँ कि हमें कौन सी लोकेशन की rdp मिली है। तो सिंपल यहाँ पर मैंने सर्च कर लिया है माई आईपी एड्रेस लोकेशन, ये मुझे सेकंड नंबर पर नजर आ गया। इसको सिंपल हम सर्च कर लेंगे और यहाँ पर हमें ये फर्स्ट वेबसाइट देखने को मिल चुकी है। इसको हम न्यू टैब में ओपन कर लेंगे और यहाँ पर देखते हैं हमें कौन सी लोकेशन देखने को मिली है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो जो सिटी मिली है वो डेलस है, जो रीजन है वो टेक्सास है और जो कंट्री है वो यूनाइटेड स्टेट्स है। ठीक है, यानी कि यूएसए की हमें लोकेशन देखने को मिली है इस Free RDP की। तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, इसको बंद कर देता हूँ। अब हम चेक करते हैं यहाँ पर अपनी इंटरनेट स्पीड। उसके लिए गूगल में आकर हम सर्च करेंगे स्पीड टेस्ट। तो यहाँ पर ऊपर ही मुझे फर्स्ट फर्स्ट पर ही मिल गया। सिंपल हम इसको सर्च कर लेंगे और यहाँ से हम फास्ट डॉट कॉम वाली वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि हमें कितना इंटरनेट देखने को मिला है। यहाँ से मैं न्यू टैब में ओपन कर लूंगा। अच्छा, इंटरनेट के हवाले से तो वाकई आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर आपको 200 MB प्लस ही देखने को मिलती है स्पीड, तो उस हवाले से आपने परेशान नहीं होना। ये भी काफी ज्यादा फास्ट स्पीड है, आप इसमें कोई भी अपना डाटा इजीली डाउनलोड करके स्टोर भी कर सकते हो। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो तकरीबन ढाई सौ एमबी की आपको यहाँ पर इंटरनेट स्पीड देखने को मिली है, जो कि काफी फास्ट है यार। अगर आप किसी और वेबसाइट में चेक करोगे तो हो सकता है ये इससे भी ज्यादा आपको देखने को मिले। तो फिलहाल जो हमें स्पीड मिली है वो यहाँ पर 250 MB की है। इसमें आप अपना कोई भी हैवी टास्क भी करोगे वो इजीली यहाँ पर परफॉर्म हो जाएगा। जितनी मर्जी हैवी आप यहाँ पर फाइल डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ से मैं इसको बंद कर दूंगा। और ये थी आज की वीडियो कंप्लीट। मैंने आपको मेथड दिखाया। अगर आप Windows Server लेना चाहते हो तो ये मेथड आप लोगों के लिए one of the best method होने वाला है। अगर आप लोगों को टाइम ड्यूरेशन वाली नहीं चाहिए rdp कि जिसमें कोई टाइम ड्यूरेशन हो, तो ये वाली rdp आपने लाजमी से बनानी है, आपको काफी पसंद आएगी। तो ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो से काफी कुछ नया सीखने को मिला होगा। कुछ भी सीखने को मिला जल्दी से इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपको इस चैनल पर बहुत ही कमाल का कंटेंट देखने को मिलने वाला है। अब मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में न्यू मेथड के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।